सीरेल शकबाज में कामनी करेंगी प्रियंका को टॉर्चर और लेंगी अपना बदला शिवाय और उबराय परिवार से सीरेल शकबाज में ना जाने उबराय परिवार वालों के कितने दुश्मन है जी हाँ अभी एक पूरा परिवार टिया और मिसेस कपुर की सचाई सब के सामने आई थी और उनसे छुटकारा मिला था जी हाँ कामनी की हुई है शो में एंट्री और वो है अब शो की नई विलन कामनी का करेक्टर आमरपाली गुपता प्ले कर रही है और कामनी का करेक्टर होगा काफी important वो काफी glamorous होगी और उबराय से भी जादा पैसे वाली होगी कामनी की entry उबराय के घर में हुई है किसी hidden intention के साथ कामनी के बेटे की शादी होगी उबराय के बेटी प्रियंका से और फिर कहानी में कामनी करेंगी प्रियंका को torture कामनी शिवाय और अबराय परिवार से बदला लेना चाहती है और वो प्रियंका को अपने इस बदले का मुहरा बनाएंगी अब देखते हैं कि कामनी कैसे एक बार फिर से शिवाय और अनिका की लाइफ में लाती है प्रॉब्लम्स पिचारे शिवाय और अनिका ने अभी तो टिया से छुटकारा पाया था और अपनी जिंदगी को अच्छे तरीके से शुरू कर रहे थे लेकिन अब उनकी जिंदगी में नई प्रॉब्लम आके खड़ी हो गई है और उस प्रॉब्लम का नाम है कामनी लगता है इन दोनों की लाइफ ऐसे ही निकल जाएगी दुश्मनों का खात्मा करते करते अब देखते हैं कि ये दोनों मिलकर कामनी का खात्मा कैसे करते हैं पेले शोव से जूरी सारी अपडेट्स जानने के लिए प्रीज सब्सक्राइब अस सिरल शकबाज में कामनी करेंगी प्रियंका को टॉर्चर और लेंगी अपना बदला शिवाय और उबराय परिवार से सिरल शकबाज में ना जाने उबराय परिवार वालों के कितने दुश्मन हैं जी हाँ अब ये एक पूरा परिवार टिया और मेसिस कपुर के सचाई सब के सामने आई थी और उनसे चुटकारा मिला था। जी हाँ कामनी की हुई है शो में एंट्री और वो है अब शो की नई विलन। कामनी का करेक्टर आमरपाली गुपता प्ले कर रही है और कामनी का करेक्टर होगा काफी important वो काफी glamorous होगी और ऑबराई से भी जादा पैसे वाली होगी। कामनी की एंट्री ऑबराई के घर में हुई है किसी hidden intention के साथ। कामनी के बेटे की शादी होगी उबराई के बेटी प्रियंका से और फिर कहानी में कामनी करेंगी प्रियंका को टॉर्चर। कामनी शिवायर और अबराई परिवार से बदला लेना चाहती हैं और वो प्रियंका को अपने इस बदले का महरा बनाएंगी। अब देखते हैं कि कामनी कैसे एक बार फिर से शिवाय और अनिका की लाइफ में लाती है प्रॉब्लम्स। पिचारे शिवाय और अनिका ने अभी तो टिया से छुटकारा पाया था और अपनी जिंदगी को अच्छे तरीके से शुरू कर रहे थे। लेकिन अब उनकी जिंदगी में नई प्रॉब्लम माके खड़ी हो गई है और उस प्रॉब्लम का नाम है कामनी।